जै जोहर संग्वारिमान मैं अमित्र आठोर आप सभी का अपने यूटूब चैनल स्वागत करता हूं और हमारे जो वीडियो को जो सीरीज चल रहा था उसमें आज हम लोग देखने वाले हैं इन्पूट डिवाइस इस से पहले हम लोग ने कंप्युटर डिवाइस में CPU और Port के बारे बात किया थी ठीक है और Floral के डिवाइस में बात किया थी अब उसके बाद हम देखते हैं कि peripheral device गंतरगत जो आने वाला जो device है input device और output device तो उसमें हम देखते हैं क्या क्या होता है तो जैसे मैं input device की बात करूँ तो input device क्या होता है किसी भी प्रकार के आकड़ा या data को computer में input के रूप में या interaction के रूप में पहुचाने के लिए जिस माध्यम का हम उप्योग करते हैं उसे क्या कहा जाता है उसे input device कहा जाता है ठीक है तो input device जो interaction पहुचाने की जो माध्यम में हो क्या क्या है आई देखते हैं क्या क्या होता है तो सबसे पहले जो डिवाइस है वो है आपका कीबोर्ड कीबोर्ड जो सबसे पहले डिवाइस है वो है आपका कीबोर्ड दूसरा है आपका माउस दूसरा माउस और क्या होता है एक होता है लाइट पेन लाइट पेन जो है स्टिक ट्रेक ब तो यह कुछ input device हैं इसके लाओ भी और भी बहुत सारे input device होते हैं और यह जो input device है उसको हम एक एक करके देखेंगे कि इनकी क्या क्या विश्यस्ता है और कहा कहा पर हम इसका उपियोग कर सकते हैं तो आज जो हम देखने वाले हैं वो है हमारा keyboard के बारे माज देखेंगे उसके तो जो keyboard होता है वो हमारा क्या है इंट्रेक्शन पहुंचाने के लिए उसका उसका उपियोग करते हैं इंपूट डिवाइस की रूप में तो जो आपका keyboard है वो एक प्रकार का primary input device है जिसका सबसे ज़्यादे हम उपियोग करते हैं किसी इंट्रेक्शन को computer तब पहुंचान इंट्रेक्शन के लिए तो जो आपका keyboard है वो आपका प्रात्मिक या primary input device है एक standard keyboard होता है उसमें जो कीज की संख्या है वो कितना होता है जो keyboard है उसकी जो कीज की संख्या है वह होता है आपका 104 ठीक है यह मैं आपका standard keyboard की बारे में बात कर रहा हूं आजकल कीबोड आते हैं इसमें कहीं में 109 STE 611 101 सब अलग अलग कंपनी के कीबोड में होते हैं कि होते हैं उसमें आपका 104 की होते हैं ठीक है इसके बात कि ने निदे कि आउं कूण इनome stitch प्रकार की की बोर एक को सबसे पहले कि ताइम अमयों की बर्ट करem करें यो हम आजा कर discriminate है उसमें यहां पर क्यूर्व say start होते है लेकिन यो कि यहाँपर और होता था और होता था था ओ यह थोड़ता सा अपोजुंट था उसमें क्या होता था जो कार्य करनी की और दुत थी तो इसमें क्वाइल कीबोर्ड था वह इस ही प्रकार का यहां पर आपका A से जेड ऐसा करके A कहा जाता था इसको एचैटेट Kaiser कीबोर्ड करते हैं इसकेदि ऑघंड की वरह में और चाहिए वह मुबाइल में हो चाहिए कम्प्यूटर में हो है यहां तिक समझ में आगे होगा ठीक है अब आगे दिखते हैं एक प्रेमरी इंपट डिवाइस होता है एक हो चाहर इसमें कीज होते हैं, standard keyboard में, ठीक है, उसके बाद, यहाँ पर जैसे हम एक diagram को समझने के कोसिस करेंगे keyboard में कौन-कौन से बटन होते हैं, तो जैसे यहाँ पर मैं बताओ, तो यह जो keyboard है, उसको हम अलग-अलग पार्ट में divide करते हैं, ठीक, तो उसमें जो सबसे पहला पार्ट होता है वो क्या होता है हमारा function की होता है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एप 1 से लेकर एप 12 तक का आपको button देखने को मिलता है इसको function button कहा जाता है ठीक उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा just जो function button होगा मोसी साइड देखने को है आपको यह क्या होता है आपका special के खक्या चैस चार बतन होते हैं उसको कर्षार मोमेंट की इसको क्र्षार मोमेंट सबसे ज़ए ज़ए यह है इसको क्या किया आपकर इस एप सीले झेल और थिक इंड और एंट वैसमें क्या रहता है छायन रहता है इसमें नंबर भीփता है एप यह लेकर Z तक कि आपके यह लेकर Z तक कि आपका Alphabetical वर्ड रहते हैं ला इसके इसको क्या कहा जाता है Alphanumerical Keys कहा जाता है उसके जश्ट नीचे में आपको मिलेगे यहां पर Alt Ctrl Shift तो यह जो बटन होते हैं इसको modifier की कहा जाता है modifier की तो यह जो हम लोग इसको 6 पार्ट में divide किये हैं keyboard को और मैंने आपको बताया कि क्या क्या होते है इसके बारे में हम पूरा detail में देखते है क्या क्या होते है तो सबसे पहले हम देखेंगे function की की बारे में function की कैसे कैसे work करता है तो सबसे पहले जब हम function की की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि function की में f1 से लेकर f12 तक की button होते हैं और उसका सब कर अलग-अलग use होता है लेकिन जो function की होता है वो अलग-अलग platform पर अलग-अलग work करता है जैसे हम normal window में है तो वो button है वो अलग कारिया करेगा ठीक उ एक्षल में जाएंगे तो अलग work करेगा टेली में जाएंगे तो अलग work करेगा ठीक है लेकिन हम अभी जो देख रहे हैं हम एक window की हिसाफ से देख रहे हैं कि window में कैसा काम करता है हमारा function button तो जैसे मैं f1 की बात करूं तो f1 के use हम किसके लिए करते हैं help लिए करते हैं अगर आपका app 2 बटन, अगर आपको किसी भी file या फोल्डर का जो नाम है उसको आपको change करना है, rename करना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते है, app 2 का use कर सकते है, rename के लिए, app 3 होता है जैसे हम को को file या फोल्डर नहीं मिल रहे है, ठीक है, हमको नाम पते है लेकिन उसका location नहीं type करके उस folder या file को search कर सकते हैं, next है अपका app 4, app 4 के यूच करता है, जैसे आप किसी application program में है और आपको उससे बाहर आना है, तो क्या करेंगे हम alt f4 करेंगे तो हम उस program से बाहर आ जाएंगे, अगर हम window में है, मतलब हमारा computer को कोई application program नहीं कुला है, और हम को computer को off करना है, shutdown क तो हम क्या करते है, alt f4 करके interface करते हैं, तो हमारा system है, shutdown हो जाता है, बंद हो जाता है, ठीक, तो हम f4 करते हैं, shutdown करने के लिए, या किसी program से बाहर आने के लिए, हम alt f4 का use करते हैं, उसके बाद है, f5, f5 क्या होते हैं, refresh, refresh करने के लिए, तरह ताजा करने के लिए, जैसे system क् हो जाता है कि बात करते हैं कि हम इंद करते हैं तो थोड़ा ऐसा अरह एमुता GoPro करते हैं तो फिर हो ए fines ऐते हैं और refresh करने करने के हम किसकी यूज़ करते हैं आपका 500 बटन का यूज़ करते हैं उसका должна आपका चैज्ट अगराको किसी साइट का एड्रेस चाहिए हाँ अगर आपको इंटेनेट साइट प्राऌजारपे है और आपको उसके यूज़ चाहिए ऊच्वान कि डियरेक्टे अभी अभी हमको इतना ही जानना है कि F7 के यूज हम इस पेलिंग चेक के लिए किया जाता है और यह कोस्टन आपके कई बार आया हुआ है उसके बाद है आपका next F8 जिस्टम हो रहा है यह यहां पर किया जाता है तो आप उसमें जाएंगे तो यह जो आइन है इसके बहुत जाता वहाँ पर यूज होता है उसके बाद next है आपका f11 जैसे हमारा monitor है उसको हमको fully screen में देखना है कोई भी presentation है उसके हमको fully screen में देखना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं एप 11 के उसको देख सकते हैं नेक्टे है क्या होता है जैसे हम कोई भी फाइल में कर रहे हैं उसको हमको सेव करना है तो उसके लिए हम क्या गटारते हैं अब को किसी एक नाम से सेब कर दिया उसका हमको कौपी चाहिए उसको फिर से हमको प्रतिरूपी बना सकते हैं तो यह हो गया है हमारा यहां बहुत बार कॉस्टन आया हुआ है तो इसको अच्छा से आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा है नेक्ट है नेक्ष्ट है हमारा दूसरा कि अल्फनtyard आंब ही शन् spinach कि कीज होंगे ठीक है उसके अलावा हो क्या होता है यहाँ पर जीरो टू नाइन यहाँ पर आपका निमरिकल नंबर रहेंगे इसके लावा आपको इसपेसल जो सिंबोल होते हैं जैसे मांगी जली कि कि एंड डॉलर पर्षेंट एस्ट्रिक है तो इस प्रकार के जो सिंबोल है वह हमको आपन मिलेगा यह वाला जो भाग है की बोट का जो अल्फ अमेरिकल वाला वहाँ पर हमको यह मिलेगा ठीक है उसके बाद नेश्ट है आपका जो तीसरा है वह है स्पेसल इस पेशल परपस परपस की इस पेशल परपस की में क्या होता है यहाँ पर जैसे चाथ-पांच बटन दे रहते हैं उसमें आपका डिलेट हम इंड पर पर जाउन और आपका इंशर प्रेंटिश च्रॉल यह सारी चीज यहाँ पर दिये रहते हैं उसको सब को अलग अलग यूज होता है जैस अगर आपको ब्राउजर में तो आपको जैसे उस प्रेस के अप जाना है तो आप डबाएंगे तो वह आटमेटिक स्कॉल होने लगेगा डाउन करेंगे तो नीचे आएगा थाना उसी प्रकार होम और इंड रहता है तो अगर मान की चलिए कि हाँ पर हमारे पास एक यह हमारा विंडो है अब हमारा करशर यहाँ पर है हमको कहा पर आना है इंड में यहाँ पर पर इंडमे में तो हमका कर आएंगे थे सकाट ना ऐसके की इस पर परपस कि बाद जो है ने जो जाओ मिः कर रोख शर्ममेंट करशरर जो की हैना क्व्य क्या हूत ऑपकर नो में की इसमें मैंक्त अव्यक्त आई कि हम जैसे हैं और यहां पर कर आना है तो हम प्रेस करते जाएंगे तो दिवर फिला पर ऑढगे बढ़ां के समय अगर अगर इन्टन को बटन एक भलते है उसको जो mountain उत्ष में यह हुप कर आतक हुए ये जैसे यह होता है आप आपफ होते हैं आपको डाउं यह आपका right यह होता आपका left तो अगर अगर राइणा पटन प्रेसच करना पड़ एक उपर आतर भड़ा यह तो आपको कर्सर मुमेंट की बात है आपका निमेरिकल की ठीक है नेक्स है हमारा निमेरिकल की निमेरिकल की में क्या होता है एक कैलकुलेटर के पैड जैसे है यहाँ पर हमा को एक पैड मिलता है जिसमें क्या होता है जिसमें क्या होता है जिरो से लिकर नाइन तक के इसमें नमबर लिख रहता है और कुछ-कुछ जैसे आपका डॉट है एश्टीक है डिवाइड है डिवाइड है तो यह सारे चुछ सिंबॉल है यहाँ पर आपको मिल जाता है इसमें अ-स्पेसल कहता है नम लॉक का है लॉक कीद देन हमारा जीरो टू नाइन 二 वटन रहते हैं ठीक दू इह होगा रहां नूमेरिकल की उसके बाद जो नेक्स्ट है वह है modifier key modifier key modifier key क्या होता है एक प्रकार करें combine की होता है मतलब कोई कारीन को कर ना है तो उसको खाली एक button को press करेंगे तो च्छोह एक प्रेस करना होता है तो इसे लिए सबी civil क् knight के बोलते है लिए मोजिफायर की बते हैं तो modifier की में हमें क्या के आ जाएगा आप्का जैसे modifier की बात करें तो इसमें आज आएक आपका control control एक होता है आपका alt एक होता है shift shift वे क्या है आपका modifier की होता है इसका अलग-अलग बटन के साथ combine करके किया जाता है है यह हो गए आपका modifier की जैसे example के लिए मैं बताओं आपको computer shutdown करना है तो आपको क्या करना पड़ता है control plus F4 है ना जैसे थोड़ा देर पहले में बताया तो यह क्या करते हैं दूसरे बटन के साथ मिल करके किसी भी कार्या को करता है तो यह हो गया आपका modifier की इसके लावा भी keyboard में और कुछ-कुछ special button होते हैं जैसे अगर आपको पास keyboard में जो सबसे बड़ी बटन की बात की जाए सबसे बड़ा बटन क्वाता होता है सबसे बड़ा की का लैसे होता है तो आपका SPA प्रेस करेंगे तो यह आपको आगे मिटा देगा इस पेस की का मतलब क्या होता है यहां पर हम कुछ टाइप कर रहे हैं हमको क्या करना है यह जो टाइप की है इसके बीच में केप देना है उसके लिए हम इस पेस की का यूज करते है ठीक उसके अलावा होता है एक होता है एक ह आपको पहराग्राप चेंज करना है तो उसके लिए यहां पर होता है आपका इंटर बटन अगर आप कई पर टाइप कर रहे हैं और आपका जो पेज है आप आप पूरा इंडर में पहुंच गया है आपको दूसरे लाइन पर आना है तो यहां पर क्या करना पड़ता है आपको इंटर बटन का यूश करना पड़ते हैं यहां तक समझ में आगे होगा आप रूपको उसके बाद जो आगे है नेक्स्ट है इसमें एक होता है एक आपको स यहीं आपके पास दो क्यों होता है यह बाल वह करता है यह क्या करता है कोगे वह औरकर तो इसमें एकментिर हो है तीकिमाने अमेत्ली क्राहिए तो क्या हूगा रिखे करंगे वह बड़े स्पोनागाना टिकिता के लिए झाल मैं के गकर देंगे और इस वह एक कुछ। कीश्यां की वह नहीं एक है करने का मतलब क्या है जिस के अइसर। आम लॉकी करते है उसको दो भिन पॉपर नम्रोग निक impacto यहां पर पता है उसका नम्रोग को ऑप कर दो तो एन प्ताइब बंद कर देता है तो वह औरू हो जाता है तो किसी हमची भी वड़के लिए नेक्स्ट है अपका की लॉग कि लॉग करने के क्या होता है ये बिट इक को सरे आया हुआ था जी हुआ हम या जरते रहता है ऊजर को नहीं पता है कि कि लॉगुज हो रहा है है आखके है बहुत-बहुत धन्यवाद झाल झाल